तो जिस प्राइज में दोस्तों आपको कॉम्पैक्ट स्वी कर साथ सेकेंड मॉडल भी नहीं मिलता है या फिर हैच भाइक का कोई थर्ड या फॉर्थ मॉडल मिलता है उस प्राइज में एक ऐसी गारी मिल जाती है जो कि आपने शायद देखते वे अपनी रिसर्च करते वे इग्नोर करेंगे लेकिन यह बहुत ही वैली फॉर मनीकार है तो इसका एक शोरूम प्राइज है 10.9 लाक रुबी जी है क्रेटा का बेस मॉडल सेफटी फीचर्स की बात करते हैं आपको टायर प्रेशर मॉटर्ण सिस्टम मिल जाता है ट्राक्शन कंट्रोल मिल जाता है हिल इस बाते स्टीव का जब नेमी कॉंबाक्त दिया गया बर यहां पर ऐसा कॉंबाक्त वाला सीन नहीं है तो वेल्कम बैक टू टीम का डिलाइट क्या कुछ आपको मिल जाता है इस मॉडल में बताने वह बहुत ही डिटेल वाकराण में क्या-क्या फीचर्स अवेलिबल हैं क क्या इसका उन्रोड ट्राइज रहेगा और बाकी जो राइवल कार जैसे की सेल्टोस होगी हाई रहेट होगी तो उनका उन्रोड ट्राइज क्या है इस मॉडल की कमपेरिजन में तो और कुंभून सी कार्स का ऑप्शन रहेंगे तो बहुत ही डिटेल रिव्यू रहने वाल कि सबसे पहले अगर बात करें तो यहां पर कुछ ऐसी ग्रिल मिल जाती है हुटए की सिग्नीचर के डिजाइन ग्रिल ले ब्लाक फिनिश दी गई है यहां पर आपको पर सिल्वर फिनिश मिल जाती है और यहां पर देखेंगे तो कुछ ऐसे हैद्लाम अवेलिपल यह और यापको अपको अंदर जाके बताऊंगा उसे पहले आप दिख सत्ते हैं इसस दा फ्रेंट लोग तो क्रेटर की जो लोक वो काफी आपको बड़ी मिल जाती है वाइट भी बहुत लगती है तो एक कॉंपक्त एक एक कंपरेजन में यह काफी बिग कार वली लुक डेफिनि की अपर और इसके लावा दोस्तों यह है साइट रोफाइल यहां पे आपको ग्राउंट लेरंस मिलती है एक सो नब्य एमेम की और पेंटालेस लिटर का यहां पे आपको फ्यूल टैंग मिल जाता है बाकी जो डिमेंशन कंपेरिजन है टेकनिकल स्क्रेसिफिकेशन कंपेर आप देख सोते हैं अपनी स्क्रीन की ओपर बहुत ही डिटेल में So before going ahead in this video I want to tell you about something very interesting वो है एक एप एन एक वेबसाइट विछ इंडियास लेडिंग इन वेरी वेरी ट्रॉस्टिक तो वो है बोर्डमो.com बोर्डमो.com से आपको अपनी कुछ मैं बी ओर गरता हूँ है आपको सारी स्सेस्टी समिल जाती है यहां पर सारी स्सेस्टी स्पेर पर्च बहुत ही कॉंपरिटिटिव प्राइज में अवेलेबल है एंड इसी के साथ यहां पर टर्न इंडिकेटर आपको और वार्वियम पर नहीं मिलेंगे इस मॉडल में वो फ्रेंट फेंडर पर दिये गए और कुछ ऐसे आपको वील्स मिल जाते हैं 205 by 65 section टायर है आर 16 तो 16 इंचेस के यहां पर स्टील वील दिये गए हैं वील कवर्स के साथ यहां पर आपको साइड बॉडडी क्लैडिंग मिलेगी और देख सते हैं कम्रीट साइड बॉडडी क्लैडिंग है यहां पर वील आक्षिस पर भी क्लैडिंग है फ् पर यह स्पॉलर अवेलिबल है साथ में और भी काफी कुछ मिल जाते हैं उससे पहले दोस्तों अगर आप कोई भी कार की सर्विस कॉस्ट दिखना चाथे तो वह अमारी वेबसेट के पर लिस्टेट है दस साल तकी सर्विस कॉस्ट तो वेबसेट पी जाके आप हरे पासते हैं रियर वाइपर एंडिफॉगर बाहर से और यहां पर आपको कुछ ऐसे लडी टेल लांप समल जाते हैं स्मॉल से इसके लडी मिलेगी टर इंडिकेटर्स यहां पर हाइम उन स्टॉप लांप रिटा की बाजिंग रियर में ब्लाक के लोगी स्केट प्लेट यहा कुछ इतना बूट स्पेस बन जाता है साथ में इसको उठाएंगे तो यहां पर आपको स्पेर टायर मिल जाएगा जो कि है 16 इंचिस का 205 by 65 section टायर इस साइट देखते हैं तो यहां पर आपको हुक मिलता है लीचे की साइट कुछ स्टोरेज एरिया इस साइट देखेंगे में दो यहां पर मेजर चेंज करेंगे हैं पहला चींज यह कि एन्वेस्ट लेवल रिडियूस हुए तो यहां पर आपको दो ऑप्शन मिल जाते हैं 1.5 वीटर पेट्रोल एंजन दिया गया फोर सिलेंडर विद मानुल गेरवक्स और दूसरा है 1.5 वीटर फोर सिलेंडर इस मॉटल में पेटोल एंड डीजल दोनों ही अवेलिबल है विद मैनूल गेरवक्स साउंट एंडिंग मेटिरल यूज करेंगे हैं काफी अच्छे और यहां पर जो क्याबिन है इसका डीजल का भी जो है पेटोल का भी जो है वो जाधा सेलेंड विलता है सेलेटाउस के क सब्सक्राइब तो चेक करेंड एंड दोस्तों कुछ चैसी आपको कीज मेलेगी दोनों ही रिमोट फोल्ड कीज दी गई है और लॉक अलॉक टेलकेट स्विच मिल जाता है कार कॉं कर लेते हैं और यह है वेलकम फंक्शन और यह है डाशबोर्ट की लोग तो प्रेशा फेस्टों में आपको अटोमेडिक स्टाप सुछ मिल जाता है साथ में ट्रैक्शन कंट्रोल दियागे है है तीनों इस्विच एल्यूमिनेटेड राइंस अवेलेगल इसेट काफी कॉंफडेबल दी गई है साथ में हैं यह एपको दोर सिल प्लेट मिल जाती ह आपको यह मिल जाएगा साथ में स्पीकर की स्पेश दिगई है ट्विन बॉटल होल्डर दोर पॉकिट अवेलिबल है इंसाइड दूर हैं यहां पे अपको ब्लाक कलूर का मिलता है आप चाहने तो बाद में क्रोम यह सिल्वर लगवा सकते हैं इसे की साथ औल फूर पाव यह फिर आपको उक्षिन नहीं दिया गया औल दो बाद में लग जाता है यह पे पावर डो लॉक स्विच साथ में एड्जिस्टिबल यहां पे और वीम तो मैंवली एड्जिस्टिबल है चाहने तो आप ट्रिक बाद में करवा सते हैं कोई भी डोर उपन आपको रिमांड नहीं मिलेगा इसको बंद कर लेते हैं तो यह है स्टेरिंग वील तो फ्लाट बॉटम यह पे स्टेरिंग वील दिया गया है अगया तो यहां पर टिल्ट अजस्मेंट साथ में आपे मिड गंड्रोल आपको मिल जाएंगे और बागी के जो स्टेरिंग गंड्रोल आप चाहिए तो बाद में इंस्टॉल करवा सते हैं साथ में आप आपको वाइपर कंट्रोल मिलेंगे टू वाइपर वाशर जो की स्काटर्ड स्प्रे करती है वाइपर काफी इच्छी तना से क्लीन कर देते हैं इसे की साथ यहां पर देखेंगे तो यहां पर हेड्लाम कंट्रोल और यह है दोस्तों इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर सेंटर में आपको मैलेज भी यह शो करेगा और क्या ट्रिप की मालेज रही कितना डिस्टेंस अपने टैवल कर और इंजर निंग टाइम क्या रहा तीनों चीज़ें आपर इसके लिए बाइड लांप डिले जो है फॉलमियो में लेड मीटो देवेकल फंक्शन उसको आन और अफ कर सकते हैं या पर यूज करते हैं या फिर हीड्लाम यूज करते हैं तो प्रॉपर डिस्प्लें मिलता है मोड कर तो आप इससे चाहें तो आफ कर सकते हैं और इसके जर्फ सेंटरी सेंघ जाए का अँश्यूज कर देग्यां एंटक यह रिशु सेंट में जारा हूँ तो पालिकन विच्टिंग टीग मिल जाती हैं आपे द्रहें कर सकते हैं मुटसिश कर सकते हैं और देख ईकने संस के साथ गया ब 오늘可以 मिल जाती है इसके साथ गाइस इसन आत पर अवेलिबल नहीं है बाद में आप चाहिए तो इंस्टाइल करवासते हैं इंफोर्मेशन अलड़ी में शेयर कर चुको इसके लगसे एक वीडियो पॉस्ट चैनल पर चेक कर सकते हैं और यहां पर मैंनुल इसी विद्ध हीटर और इसके लाव यहां पर कुछेंट आम्रेस जिसमें कुछ स्टोरिज अरी अवेलेबल हैं और यहां पर दिखेंगे तो कुलिंग फंक्शन नहीं दिया गया यहां पर आपको वैंड़ी मिरर मिल जाता है सेंटर में कॉंसूल बाद में इंस्टॉल हो जाएगा यहां पर डे अब चलते हैं रियर सीट्स पर अच्छे बात यह कि इस बेस मोडल में आपको जो सेफ्टी फीचर्स है वो काफी कमाल की मिल जाते हैं जो कि मुझे बैस बात लगी इसकी और सेल्टॉस में भी इवन आपको मिल जाते हैं डूल टोर रियर पार विंडोर कंट्रोल जो कि एल मिलता है और साथ में दो एजिस्टिबल हेड्रेस भी मिल जाती है सेंटर में जो आम रेस्टे आप चाहिए तो बाद में आफ्टर मार्केट 55-100 में इंस्टॉल कर वासते हैं बहुत ही अराम से इस सीट के बैक पे भी पॉकेट नहीं देगे सीट कर आप लगवाएंगे तो बंद दरते हैं तो थेटर डिमिंग फंक्शन और यह डाश्वूट की लोग बहुत सारे लिंक दियागे डिस्रिप्शन बॉक्स में दोस्तों फटा फट से चेक करें और वेबसाइट ज़रूर विजिट करें उसमें आपको बहुत सारी इंफरमेशन मिल चाहेगी कोई भी बहुत सकते हैं कमेंट सेक्शन में ऐसी किसी और मॉडल का बहुत ही डिटेल आपको वाकराउंड चाहिए तो वह भी आप फरावट से कमेंट सेक्शन में पता दे